नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, जो देखा वो सच है, जो पढ़ा वह सच है। हाँ दोस्तों, आज का यह वीडियो आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करके देने की संकल्पना दे रहा है। प्रस्तुत वीडियो की सभी जानकारी अगर आप इंप्लीमेंट करते हो तो सौ प्रतिशत इस भारतवर्ष का कोई भी बेरोजगार युवा, युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति दोस्तों या वयस्क आबादी का सदस्य बहुत आसानी से दोस्तों हर माह लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकता है। लेकिन ये कैसे करना है, इसके लिए कौन सी बातों को यहां पर नजर में रखना है और करते हुए कौन सी गलतियों को दोहराना नहीं है दोस्तों, समझाऊंगा। आज मैं आपको बताऊंगा क्या करना है क्या नहीं करना है, जिस माध्यम से आज की ये संकल्पना आपको दोस्तों सौ प्रतिशत हर माह लाखों का मुनाफा प्राप्त करके देने के लिए दोस्तों मार्गदर्शन करेगी। और साथ ही में दोस्तों ये संकल्पना गांव देहात से लेकर बड़ी बड़ी महानगर निगमों तक आप वहां पर जो है दोस्तों सौ प्रतिशत सफल कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले कि समझ लीजिए कि संकल्पना है क्या, करना कैसे है, कौन सी गलतियां दोहरानी नहीं है तो ही आप हो सकते हो सफल। इसके लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए, पसंद आया लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, अपना मानता रहूंगा। क्या आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो? अगर हाँ तो दोस्तों आप जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचले साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है क्या दोस्तों, मुर्गी पालन का व्यवसाय दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है। इस व्यवसाय में इतनी संभावना है दोस्तों कि कोई भी अनपढ़ व्यक्ति इसमें से आसानी से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकता है। लेकिन लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है, सपने बड़े बड़े हैं और इन सपनों को अपना बनाने के लिए गलतियों को भी रोकना पड़ेगा। क्योंकि मैं देखता हूं दोस्तों, आप जो जानकारी लेते हो आधी अधूरी लेते हो, और मैं कितने व्यक्तियों के फोन कॉल को जब स्वीकारता हूं दोस्तों तो उनकी एक समस्या मुझ तक आती है, सर हमें पांच सौ हजार चूजे लेने हैं, शुरुआत करनी है। मैं पूछता हूं, आप पांच सौ हजार चूजों से क्यों शुरुआत करना चाहते हैं?
जवाब बहुत बढ़िया आता है, सर अगर हजार मैं चूजे लूंगा, उन चूजों को बड़ा करूंगा, छह माह का करूंगा, तो उस माध्यम से मिलने वाला अंडों का प्रोडक्शन चार पांच सौ अंडों तक होगा। उसमें से प्रति अंडा दस से भी चला जाए तो चार से लेके पांच हजार की मेरी आमदनी होगी। उसमें से हजार पंद्रह सौ का खर्चा छोड़ दिया जाए या ज्यादा से ज्यादा दो हजार का, तो मैं आसानी से छह माह के बाद प्रतिदिन तीन से लेके साढ़े तीन हजार कमाऊंगा। हर माह एक से लेके एक लाख दस हजार तक कमाऊंगा। लाखों की कमाई मेरे हाथों में होगी और मैं आसानी से इस व्यवसाय में करियर करियर सेटल कर लूंगा। सपना तो बहुत बढ़िया है, लेकिन दोस्तों रास्ता बहुत गलत है, क्योंकि जब तक छह माह के करीब करीब आप पहुंचते हो तो आपको जो मुर्गी वहां पर अंडा देने वाली होती है, आपको पता चलता है कि जो आपने मांगी थी वो तो नहीं है। यानी आपने आर आई आर मांगी थी तो आपको हर चूजा आर आई आर का नहीं मिला, आपने सोनाली मांगी थी तो आपको हर चूजा सोनाली का नहीं मिला। उसमें आर आई आर की ब्रीड क्रॉस है, सोनाली की ब्रीड क्रॉस है, कड़कनाथ क्रॉस है। और ऐसे में दोस्तों डबल एफ जी हो, ब्लैक एस्ट्रोलॉप हो, या आपके पास आने वाली बीबी थ्री हंड्रेड, बीबी थ्री एटी या कोई भी ब्रीड हो दोस्तों, ऐसी ब्रीड अगर एकजुट ना हो तो दुनिया का कोई भी व्यक्ति दोस्तों इस व्यवसाय में से लाखों का मुनाफा सौ प्रतिशत प्राप्त नहीं कर सकता है। क्योंकि ब्रीड का चुनाव ही दोस्तों सफलता की वो कुंजी है कि जो आपको सफलता दे सकती है। जब मंजिल को पहुंचने का आप सोचते हो तो दोस्तों क्या रास्ता सही है ये सोचना पड़ेगा। जब तक रास्ता सही नहीं मिलेगा तो मंजिल कितनी भी नजदीक हो दोस्तों, आप सौ प्रतिशत वहां तक नहीं पहुंच सकोगे। आपका सपना, आपकी मंजिल लाखों का मुनाफा कमाना है तो रास्ता मैं बताता हूं और रास्ते में आने वाली दिक्कतों दिक्कतों को बताकर सॉल्यूशन भी देता हूं। दोस्तों अगर आप चूजों से शुरुआत करते हैं तो आपके माध्यम से होने वाली गलती क्या है? आप अगर चूजों से शुरुआत करते हैं तो असफलता क्यों आ सकती है, बताता हूं। तो दोस्तों इन्हीं बातों का एक विवरण आपके सामने प्रस्तुत वीडियो में मैं आपको दूंगा। सोचिए, समझिए, देखिए, परखिए, आखिरी में स्वतंत्र हो आप फैसला लेने के लिए उचित निर्णय लीजिए, इतनी ही कामना मैं करता हूं। तो दोस्तों अभी मैं आपको एक एक जो यहां पर पॉइंट है समझाता हूं। मुर्गी पालन के व्यवसाय में चूजों के माध्यम से शुरुआत क्यों ना की जाए। नंबर एक, दोस्तों पैसों का खर्चा मुर्गी पालन में जब आप चूजे खरीदने जाते हो, मैं कितने लोगों को देखता हूं कि वो क्या करते हैं कि अपने गांव में जो टेम्पो भर भर के आते हैं, साइकिल वाला आता है, ऐसे घूमने वाले लोगों के पास से वो 50-50 रुपए को चूजा लेते हैं, चूजा खरीदा जाता है, चूजा फार्म पर लाया जाता जाता है और जो चूजा देता है वो कहता है भाई मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। मदद करने का वादा करने के बाद पेमेंट दी जाती है, चूजा खरीदा जाता है, लेकिन जब एक दिन होता है तब तक सभी बातें ठीक होती है। दूसरे दिन की शुरुआत में पहले फोन कवरेज क्षेत्र के बाहर आ जाता है और नेटवर्क के बाहर आने के बाद तीसरे दिन से आप ब्लैक लिस्ट में जाते हो, नहीं तो फोन स्विच ऑफ आता है। यहां पे फोन स्विच ऑफ नहीं होता है दोस्तों, तो हमारा सपना ही स्विच ऑफ हो जाता है, हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है और बाद में हम सोचते हैं नहीं नहीं यह व्यवसाय ही गलत है। दोस्तों आपको यहां पर कहता हूं कि व्यवसाय को गलत मत कहिए, गलत आप हो और गलती सुधारिए, व्यवसाय आपको लाखों का मुनाफा कमा कर देगा। चूजा किसने खरीदा? आपने। चूजा घूमने वाले व्यक्ति से किसने खरीदा? आपने। तो दोस्तों चूजा गलत कैसे हो सकता है, व्यवसाय गलत कैसे हो सकता है? आप और देने वाला गलत है दोस्तों, व्यवसाय गलत नहीं है। इसलिए आप 40-50 रुपए को एक चूजा खरीदते हो, लेकिन कभी सोचा है कि घर में हमारी मुर्गियों के अंडों को अगर इंक्यूबेटर में हम डालते हैं तो उसके माध्यम से 50% भी रिजल्ट आता है तो हमारे पैसों की बचत कितनी होती है? समझाता हूं दोस्तों, अगर आप 75 चूजे बाहर से लेते हो तो 60 के हिसाब से 4,500 की राशि आपकी चली जाती है। और यह चूजा होता है एक दिन का। एक दिन का चूजा घर पर तैयार करने के लिए दोस्तों आपको 100 अंडे चाहिए। 100 अंडों को इंक्यूबेटर में डालेंगे तो 10 के हिसाब से 1000 का खर्चा, और उसमें से 75 भी चूजे निकल गए तो भी दोस्तों 13 से लेके 13.5 रुपए में एक चूजा मिलेगा। यानी दोस्तों कितना भी ज्यादा खर्चा कह ले तो 15 के ऊपर नहीं जाएगा। क्या दोस्तों आपको खुद को लुटवाना है? क्या दोस्तों आपको खुद को डुबवाना है? क्या आपको ऐसा ही करना है? क्या आपको अमीर होने से ज्यादा गरीबी की लाले पड़े हैं? क्या आपको गरीबी में ही जीना है दोस्तों? अगर नहीं तो ये गलती मत करिए। जो चूजा 15 में हमारे घर पर तैयार हो सकता है वो चूजा 60 रुपए में क्यों बाहर से आप खरीद रहे हो? 4 गुना राशि अगर यहां पर बचाई जाएंगी तो दोस्तों वो दिन दूर नहीं होगा कि आपका फार्म लाखों का मुनाफा देगा। एक बात बताता हूं दोस्तों कि सिर्फ मुनाफा कमाना एक अलग कला होती है, लेकिन पैसा बचाना एक अलग कला है दोस्तों। मुर्गी पालन के फार्म से लाखों का मुनाफा कमाना होगा तो आपको इनकम तो कमानी होगी, लेकिन जहां जहां खर्चा होता है उन रास्तों को भी बंद करना होगा, तो ही आगे जाके दोस्तों साल भर में आप लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। इसलिए बेवजह चार गुना जाने वाला खर्चा बचाइए। इसीलिए ये खर्चा बचाने के लिए चूजा खरीदना नहीं है, चूजा घर पर ही तैयार करना है। अगर आपका चूजा घर पर तैयार होगा तो ही दोस्तों आप लाखों का मुनाफा कमा सकते हो, अन्यथा आप वहां पर सौ प्रतिशत यह बात हासिल नहीं कर सकते हो। नंबर दो दोस्तों, दूसरा पॉइंट, बाहरी वातावरण का चूजा हमारे फार्म पर टिक नहीं पाता है। दोस्तों हम क्या करते हैं, पचास, सौ, दो सौ, चार, चार सौ किलोमीटर दूर से चूजा मंगवाते हैं और ऐसे में दोस्तों यह चूजा जहां पर तैयार हुआ होता है दोस्तों, वहां का वातावरण अलग, वहां का दिन का और रात का तापमान अलग, और जब यह चूजा हम तक पहुंचता है तो हमारा वातावरण अलग। यहाँ पर चूजों की गलती क्या है दोस्तों, कुछ भी नहीं, क्योंकि वातावरण में वहां पर अडेप्ट करने के लिए जो देसी मुर्गी हो या कौन सी भी मुर्गी का चूजा दोस्तों असहज हो महसूस करता है। 50 किलोमीटर से 50 किलोमीटर से ज्यादा दूर से चूजा लाया जाता है, अगर वह एक दिन का होता है तो उसकी मॉर्टेलिटी बहुत ज्यादा हो, हो सकती है। इसलिए दोस्तों बाहर से चूजा खरीदना मतलब हमारे फार्म को डुबाने के लिए खुद ही गड्ढा खोदना। दोस्तों कृपया ऐसी गलती मत कीजिए। इसलिए मैं कहता हूं कि बाहर से चूजा खरीदने की आप जो आपकी सोच है उसको बदल दीजिए। मैं ये भी नहीं कहता कि मैं खुद उदय लाड आपके आपको चूजा दूंगा, मेरे फार्म से लीजिए, मैं नहीं, दुनिया का कोई भी व्यक्ति आपको डिस्काउंट में भी चूजा दे तो दोस्तों मत खरीदिए, क्योंकि चूजा अपने वातावरण में एडजस्ट ना हो पाया तो मर जाता है। और मुझे एक बात बताइए, जिस व्यवसाय की शुरुआत में ही आपको असफलता आए, क्या व्यवसाय सफल हो सकता है? हाँ, असफलता आने दीजिए सभी बातें करने के बाद, लेकिन दोस्तों हमारे हाथ से असफलता आती होगी तो गलती को तो सुधारना पड़ेगा, तो ही सफलता मिल पाएगी। तीसरा पॉइंट दोस्तों, क्वालिटी का इशू। मुझे एक बात बताइए कि आप 500 हजार चूजे बाहर से लाते हो, ऐसा कोई भी मुर्गी पालक न, भाई नहीं है कि जो पहले दिन पहचान ले कि ये चूजा देसी है या देसी नहीं है, ये आर I R का है या डबल एफ जी का, ये कड़कनाथ का है या दूसरी मुर्गी का, यानी कि हम ब्रीड को पहले दिन पहचान नहीं पाते हैं। यहाँ पर तो सबसे बड़ी गलती होती है।
दुनिया मांगती है क्वालिटी, दुनिया क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकती है। आपको ये बात तब समझ में आएगी जब दोस्तों आपके पाँच सौ हजार चूजे बड़े होंगे, अंडों पर आ जाएंगे और आपको हर चूजा अलग अलग दिखाई देगा। बड़ा होने के बाद इनसे निकलने वाले अंडों की साइज और कलर भी अलग होगा। जब आप इन चूजों की बिक्री, इन चूजों के माध्यम से मुर्गी बनने के बाद मिलने वाले अंडों की बिक्री करोगे तो दोस्तों आप यकीन के साथ खुद भी नहीं कह पाओगे कि आपके पास आर I है या आपके पास कड़कनाथ है, आपके पास डबल एफ जी है या आपके पास बीबी थ्री हंड्रेड है। दोस्तों जब आप ही वहां पर दोस्तों दिक्कत में हो तो क्या समझा पाओगे दोस्तों आप, जब आप ही असमंजस के भंवर में फंस चुके हो। इसलिए एक बात सोचिए, साल डेढ़ साल के बाद आपके फार्म के माध्यम से होने वाला इनकम का सोर्स बढ़ाने के लिए अगर ब्रीड ही गलत मिल गई, क्वालिटी का इशू रहा, तो आप कैसे आगे बढ़ पाओगे। इसलिए दोस्तों क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए। और मैंने कितने फार्म देखे दोस्तों कि बहुत बेहतर बेहतरीन तरीके से शुरू होते हैं, पाँच सौ हजार चूजे लाकर शुरू किए जाते हैं, लेकिन दोस्तों आगे चल के वो बंद गिर जाते हैं क्योंकि क्वालिटी का इशू आता है। अगर इस व्यवसाय में आना है, इस व्यवसाय में सालों साल टिकना है, आगे चल के लाखों का मुनाफा कमाना है, तो दोस्तों आपकी मुर्गी क्वालिटी की होनी चाहिए। आपकी मुर्गियों के माध्यम से मिलने वाला अंडा, चूजा, मुर्गी, मुर्गा क्वालिटी का होना चाहिए, तो ही दोस्तों सफलता के उस शिखर पर आप पहुंच पाओगे जिसकी कामना आपने की है। और बिना क्वालिटी के दोस्तों कोई भी मुर्गी पालक भाई कभी भी यहां से दस साल के बाद भी दोस्तों हर साल हर माह एक लाख का मुनाफा नहीं कमा पाएगा। इसलिए क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए। क्वालिटी है तो दोस्तों सब कुछ है। हम मुर्गियां संभालने वाले मुर्गियां को वहां पर क्वालिटी रखेंगे तो ही हम मुर्गी पालक भाई बोल के पहचाने जाएंगे। इसलिए क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए। तो दोस्तों इस पर रास्ता क्या है? क्वालिटी का इशू है, पैसों का इशू है, तो दोस्तों आगे चल के लाखों का मुनाफा कमाना है तो दोस्तों क्वालिटी को तैयार करने के लिए अपने घर पर ही दोस्तों मुर्गियों का चुनाव कीजिए। आप शुरुआत में घूमिए, पचास सौ मुर्गियों को इकट्ठा कीजिए, नहीं होती है तो बीस पच्चीस से शुरुआत कीजिए। मुझे पता है दोस्तों गांव यहाँ पर आप जो कहते हैं कि गांव देहात में घूमने के बाद मुर्गी नहीं मिलती है, दोस्तों घूमेंगे तो मिल जाएंगी, बहुत दिक्कत के बाद मिल जाएंगी। इन मुर्गियों को आपको लाना है, लाने के बाद तैयार करना है, तैयार करने के बाद इनके माध्यम से एक बार जांच परीक्षण कर लेना है, देसी है या नहीं, उसके नीचे अंडे रखकर चूजे निकालकर एक बार सफलता से जांच परीक्षण हो गया तो बस इन अंडों के माध्यम से दोस्तों आगे चल के चूजे प्राप्त करने हैं। एक बार आपके पास पाँच सौ हजार की मदर बैच वहां पर रेडी हो गई तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको मुनाफे से वंचित नहीं कर पाएगी। इसलिए दोस्तों कुछ बातें बतलाता हूं, क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए, मुर्गियों के साथ ही शुरुआत कीजिए। चूजा महंगा मिलता है इसलिए घर पर ही तैयार कीजिए दोस्तों।
अगर यहाँ पर आप कहेंगे तो ना रहेगी बांस ना बजेगी बांसुरी, यानी कि ना ना लाएंगे आप चूजा, ना होगी आपके सामने दिक्कत खड़ी। इसलिए यहां से आप अपने साथ एक वायदा लेकर चलिए। अगर करना हो खुद का फायदा तो एक ही यहां पर जो है दोस्तों ध्यान में रखिए वायदा कि यहां से आगे 20 हो, 25 हो, 30 हो, 40 हो, मुर्गियों से ही हम शुरुआत करेंगे। और इन मुर्गियों के माध्यम से मिलने वाले अंडों को एक बार दोस्तों आप इंक्यूबेटर में डाल दीजिए, 12 माह तक चूजे मिलते रहेंगे। दूसरी बात दोस्तों, आपका कहना आएगा कि सर टीकाकरण कौन सिखाएगा, ब्रूडिंग कौन सिखाएगा, हमें फीडिंग का नॉलेज नहीं है, अंडे कैसे चुनने हैं, कैसे रखना है पता नहीं है। दोस्तों ये जिम्मेवारी मुझ पर छोड़ दीजिए। अगर आप यहाँ पर हमसे इंक्यूबिटर लेते हो भारतवर्ष में कहीं पर, तो दोस्तों कुरियर चार्ज तो नहीं लगेगा। और आपके पास इंक्यूबेटर पहुंचने के बाद हमारा काम खत्म नहीं तो शुरू हो जाएगा। दोस्तों हम अंडे कैसे चुनना है बताएंगे, कैसे रखना है बताएंगे, कैसे चूजे निकलते हैं यह बताएंगे, चूजों को टीकाकरण कैसा करना है, क्या शेड्यूल है, किस तरह से ब्रूडिंग और फीडिंग करनी है, सभी जानकारी देंगे। क्योंकि दोस्तों हमारा उद्देश्य कमाना नहीं तो जमाना है। हमारा उद्देश्य है कि आपको इस व्यवसाय में स्वावलंबी बनाया जाए। इसीलिए दोस्तों हम यहां पर कोशिश कर रहे हैं कि भारतवर्ष में आप खुद ही अपने पैरों पर खड़े हो जाइए। आप यहां पर आपके माध्यम से जाने वाली कमाई को खुद रोक कर रखिए, ताकि आप भी यहां पर व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा कमा सकोगे। इसलिए दोस्तों अगर आपको इंक्यूबेटर लेना है, अधिक जानकारी पानी है तो संपर्क कीजिए 8421826262 पर। यकीन दिलाता हूं दोस्तों कि भारतवर्ष का कोई भी मेरा मुर्गी पालक भाई लाखों का मुनाफा कमाने से वंचित नहीं रहेगा। इसी बात को पूरा करने के लिए मार्गदर्शन के तौर पर दोस्तों मैंने मेगा प्रोजेक्ट 500 शुरू कर दिया है। अगर आज तक आप इस प्रोजेक्ट में शामिल नहीं हुए होंगे तो दोस्तों मैं आमंत्रित करता हूं आपको इस प्रोजेक्ट में शामिल होने के लिए। इस प्रोजेक्ट में शामिल होने के लिए सिर्फ आपको इतना ही करना है, 8421826262 पर, यानी कि 8421826262 पर दोस्तों आपका नाम और पता और राज्य का नाम जो है दोस्तों डालकर मुझ तक भिजवाना है। उसके बाद दोस्तों आपको 500 का वीडियो भेजा जाएगा। देखिए दोस्तों, उसके बाद ही आप चुनाव कर लीजिए, आपको आना है या नहीं आना, किसी पर जोर जबरदस्ती नहीं है। तो दोस्तों ये थी पूरी संकल्पना, कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा सब्सक्राइब करना तो हर मुर्गी पालक भाई से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी मुर्गी पालक भाइयों को, किसान भाइयों को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।